हेलो गाइस, गुड इवनिंग। तो आज बना रही हूँ मैं कड़ी। पाँच मिनट में बनने वाली पिछली ब्लॉग में दिखा दी थी मैंने इसकी रेसिपी तो आज तड़का लगाती बार दिखा रही हूँ। और देख सकते हैं आप कितने अच्छे से कड़ी पत्ता भी डाला मैंने। इसी में भून रही हूँ मैं बेसन को और इसी में दही को डालूँगी मैं। दही फेंट ले पहले अच्छे से और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते जाए और इस तरह से लस्सी की तरह बन जाएगी, वरना छिलके छिलके से फटी सी हो जाती है। इसलिए इसे अच्छे से फेंट ले पहले। और कड़ी के बाद तड़कूँगी मैं राजमा रखे साथ साथ और उसका तड़का भी मैं लगा रही हूँ साथ साथ। देख सकते हैं आप, लहसुन डाला है, मेथी साबुत, जीरा और साथ में प्याज डाला है और साथ में कड़ी भी बनाई, बन गई है मेरी। तो ये देख सकते हैं आप, थोड़ी देर उबलने दूँगी मैं इसे और फिर हरा धनिया ऐड कर देंगे इसमें। अब ये पत्ते डालना मैं भूल गई थी, अब साइड में भून के तब डाल रही हूँ मैं इसे। यहाँ हो रहा है मेरा प्याज ब्राउन तो हल्दी, मिर्च, नमक स्वाद अनुसार। तो अब डालते हैं टमाटर, हम इसमें ऐड करते हैं टमाटर को। ये लग रहा है राजमा के लिए तड़का। और साथ में देख सकते हैं आप, साथ में बनाऊँगी मैं चटनी, उसका मैंने मटेरियल काट के रख दिया सारा। साथ साथ बना रही हूँ मैं चटनी, कढ़ी, राजमा और चटनी। और साथ में बन रहा है, उबल रहे मेरे काले चने। काले चने का बनाऊँगी मैं खट्टा, काले चने का खट्टा। ये देख सकते हैं कढ़ी मेरी तैयार हो गई है। और इसके बाद राजमा भी तैयार होने वाले मेरे तड़का लग गया, थोड़ी देर पकने दूँगी मैं इसे। और कट कर दिए मैंने टमाटर और साथ में थोड़ा सा चटनी में गुड़ डालूँगी मैं। इमली की चटनी बना रही हूँ मैं। इमली बहुत ही खटास वाली होती है तो खट्टी मीठी बहुत ही अच्छा फ्लेवर लगता है इसका। तो देख सकते हैं आप, पीस चुकी हूँ मैं चटनी को भी। और इसके बाद लगाऊँगी मैं तड़का काले चने को। फिर बनेंगे मेरे चावल। तो ये देख सकते हैं आप, ये बन रहा है डिनर के लिए। कड़ी ऑलरेडी रेडी होगी पतली रखी है मैंने, इसमें मैं बूंदियाँ ऐड करूँगी। इस बार पकौड़े नहीं डाले, बनाए मैंने। इस बार मैंने सोचा क्यों ना मैं मार्केट से बूंदियाँ परचेज़ करके फ़र्स्ट टाइम डाली होगी मैंने कड़ी में बूंदियाँ। बाकी तो पकौड़े ही बनाते थे खुद ही और डाल दी। देख सकते हैं आप, बूंदियाँ ऐड कर दी इसमें मैंने। पहले इसे बूंदियों को भी थोड़ा सा पानी में जल्दी से छन्नी के अंदर धो ले, धो ली थी मैंने, क्योंकि बरसात की वजह से तो कोई भरोसा नहीं है आजकल फंगस का, इसलिए साफ़ रखना, धोना ज़रूरी है। और इसके बाद मेरे राजमा भी तैयार हो गए, इसमें भी हरा धनिया ऐड कर दूँगी अब। हरा धनिया ऐड करने के बाद अब लगेगा लास्ट में काले चने को तड़का। उसमें मैंने खट्टे के लिए इमली डाला है और पिछले ब्लॉग में मैंने दिखा दिया है कि काले चने का खट्टा कैसे बनता है। आज दो तीन आइटम बना रही हूँ तो मैं थोड़ा थोड़ा करके दिखा रही हूँ सारे। और काले चने में इमली ऐड की है मैंने और साथ में गुड़ ये लग रहा है काले चने को, काले चने को तड़का खट्टे को। साबुत मेथी, जीरा और बड़ी इलायची वगैरह, गरम मसाला मैंने पीस दिया है और लाल मिर्ची डालनी है इसमें और साथ में डालना है पत्ते ये।
तेज़पत्ता और उसके बाद डालेंगे हम थोड़ा तड़के में बेसन ही डालूँगी मैं इसमें, बेसन को भूनेंगे हम अच्छे से। जैसे देख सकते हैं आप, प्याज तो पड़ता है नहीं इसमें, ना लहसुन ना प्याज डालना है। और अब इसके बाद बेसन बेसन को ब्राउन करेंगे हम थोड़ी देर, उसके बाद ऐड कर देंगे हम लस्सी को। और जल्दी बन जाता है इस तरह से, जैसे हलवा को, हलवा बनाते हैं उसी तरह से, जैसे सूजी को ब्राउन करना, वही सिस्टम है बेसन का। इस तरह से तो पाँच मिनट में बन जाती है। यही वाला तरीका बहुत ही अच्छा है कढ़ी का, ज़्यादा देर ना उबालते हुए। जैसे लस्सी में घोल लो बेसन, जैसे दही में घोल लो, तो उसके लिए बड़ा टाइम वो लगता है, काटने के लिए बहुत ही टाइम लगता है। ये वाला तरीका बहुत ही सही है, जल्दी से बेसन भून दिया और बस दही डाल दिया और जल्दी से बन जाती है। जैसे कढ़ी बनाते हैं हम। अब बेसन ऐड करने के बाद काले चने बन रहे हैं यहाँ पर, और इसमें दो चम्मच मैंने बड़े बेसन के ऐड किए और इसके बाद डालेंगे हम अब काले चने और उन्हें अच्छे से मसाले में अच्छे से मिलने देंगे। और उसके बाद मैं यहाँ इमली का पानी छान रही हूँ अच्छे से। इस पानी को भी ऐड कर देंगे हम साथ साथ, इमली का पानी है ये। और थोड़ा गुड़ करेंगे हम, तीखा, खट्टा और हल्का सा मीठा इमली इसीलिए ऐड कर करते हैं इमली, ताकि तेज़पना सा आए इसमें। तो बहुत ही टेस्टी बनता है इस तरह से भी चावल के साथ खाने के लिए बहुत ही अच्छा लगता है। जैसे राजमा ले लिए, थोड़ी चटनी ले ली, थोड़े कढ़ी ले ली, जो जो अपनी अपनी पसंद है जैसे खा सकते इस तरह से भी। अब इसको मैंने लोहे की कढ़ाई में इसलिए बनाया क्योंकि इसका कलर थोड़ा ब्लैक जैसा कलर आना चाहिए, तो ये लोहे की कढ़ाई में आता है और लोहे की कढ़ाई में बहुत ही टेस्टी बनता है लोहे की कढ़ाई में। इसीलिए तो धाम का लोहे की कढ़ाई में बनाते हैं, इसीलिए टे, टेस्टी बनता है वो। तो लोहे की कढ़ाई में फिर बेशक आप पकने के बाद उल्टा दो दूसरे बर्तन में, बट इसमें पहले इसका फ्लेवर आने दो आयरन का, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और कलर भी ब्लैक ब्लैक कलर आता है। ऐसा ही बनना चाहिए काले चने का खट्टा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी ज़रूर लिखें। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय गाइस। ये बन रहा है डिनर के लिए और इसके बाद बनाऊँगी मैं चावल। अब तो चावल मैंने भीगने डाल दिए, बस दो सीटियाँ लगानी है और मेरा डिनर जो है रेडी हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, चावल भी राजमा बन चुके हैं, हरा धनिया ऐड कर दिया है मैंने और कढ़ी भी मेरी साथ साथ बन चुकी है और ये भी इसमें भी हरा धनिया ऐड कर दिया है मैंने, बूंदियाँ भी ऐड कर दी है। तो इस तरह से बनी है आज की।